तो हमारा इस यूनिट में जो लास्ट ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, यूनिट फोर में Zoology 1st Paper के, तो इसमें, अ, B.Sc 1st Year का जो Zoology 1st Paper है उसमें जो लास्ट यूनिट है, लास्ट यूनिट हमारी कौन सी है, यूनिट फोर। इस यूनिट में taenia solium लास्ट ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। इसके बाद में एक और आपको फाइलम पढ़ना है, ठीक है, निमेटोडा, उसमें एक, अ, छोटा सा ऑर्गेनिज्म है, वो हम लोग देख लेंगे। अ, taenia solium को हम लोग टैप वॉर्म भी कहते हैं बेटा। क्या बोलते हैं? टैप वॉर्म, taenia solium या टैप वॉर्म। टैप मतलब होता है चपटा, टैप माने क्या होता है? चपटा। वॉर्म मतलब होते हैं कृमि, यानी ऐसे कीड़े या ऐसे वॉर्म जो कैसे होते हैं, फ्लैट होते हैं, या इसको हम लोग फ्लैट वॉर्म के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। एक और नाम इसका लिख लीजिएगा, फ्लैट वॉर्म, फ्लैट वॉर्म, ठीक है। तो इसे हम लोग चपटे कृमि के नाम से जानते हैं या हम लोग इसे टैप वॉर्म भी कह सकते हैं। अब देखिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट थिंग है। इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि इसकी, अ, आपको पूछी जाती है <clears throat> क्लासिफिकेशन या सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में पूछा जाता है, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन या सिस्टमेटिक पोजीशन पे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए पहला यहाँ पर हमको फाइलम इसका पता होना चाहिए। तो फाइलम डेफिनेटली हमको मालूम है कि यूनिट फोर प्लेटी हेलमिन्थीज है, तो इसका फाइलम क्या हो जाएगा, प्लेटी हेलमिन्थीज, ठीक है। क्लास की बात करेंगे तो क्लास इसका होगा सिस्टोडा, दो नंबर में आता है, याद कर लीजिएगा। ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डर जिसका हो जाएगा टीनोइडिया, ठीक है, टिनोइडिया। और फैमिली टिनाइडी, टिनोइडिया हो जाएगा ऑर्डर, टिनाइडी हो जाएगी फैमिली। और जीनस की अगर अपन लोग बात करेंगे तो जीनस होगा टीनिया और स्पीसीज जो इसकी हो जाएगी वो हो जाएगी सोलियम, taenia solium. दोनों के नीचे अंडरलाइन रहेगा। जीनस का जो पहला लेटर होगा वो बड़ा रहेगा और बाकी सारे लेटर स्मॉल, और इसके स्पीसीज में सारे लेटर स्मॉल रहते हैं। और दोनों का, अ, जो लिखावट होगी वो इटैलिक लेटर में होगी, यानी तिरछे अक्षरों में ये लिखे जाते हैं, इस बात को याद रखिएगा। तो ये हमारा हो गया इसका क्लासिफिकेशन। एक बार फिर से हम लोग रिपीट कर लेते हैं। तो इसका फाइलम हो जाएगा प्लेटीहेलमिन्थीज, क्लास हो जाएगा सिस्टोडा, ऑर्डर हो जाएगा टिनोइडिया, फैमिली हो जाएगी टिनाइडी, ठीक है, जीनस हो जाएगा टीनिया और स्पीसीज हो जाएगी सोलियम। तो उसको लिख लीजिए। इसके बाद में हेडिंग डाल दीजिए हैबिट और हैबिटेट, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ज्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। हेडिंग डाल दीजिए हैबिट और हैबिटेट, इसका आवास क्या है और इसका वास स्थान क्या है उसके बारे में हम लोगों को थोड़ा सा समझना है। तो इसमें लिखें हैबिट और हैबिटेट, हेडिंग डालिए और इसके अंतर्गत लिखना शुरू करें सभी लोग। <clears throat> लिखें taenia solium, taenia solium एक डाइजेनेटिक, समझिए इस बात को, taenia solium एक डाइजेनेटिक एंडोपैरासाइट, taenia solium एक डाइजेनेटिक एंडोपैरासाइट होता है। डाइजेनेटिक एंडोपैरासाइट, एंडोपैरासाइट कहने का मतलब होता है जो बॉडी के अंदर कृमि रहते हैं, ठीक है, बॉडी के अंदर जो पाए जाए उनको हम लोग बोलते हैं एंडो। और पैरासाइट that means किसी ऑर्गेनिज्म से ये अपने भोजन को प्राप्त करते हैं, राइट। और डाइजेनेटिक, डाइजेनेटिक कहने का मतलब डाई, डाई माने दो, जेनेटिक मतलब यहां पर हम जीन से रिलेटेड कर सकते हैं। तो ऐसे दो यहां पर इंडिविजुअल होंगे जिनके अंदर ये अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट कराता है, ठीक है भाई। अगर इसकी लाइफ साइकिल की बात करें, ठीक है, जीवन चक्र की बात करें, तो लाइफ साइकिल को कंप्लीट कराने के लिए इसको दो होस्ट की आवश्यकता होती है। तो उसमें जो पहला होस्ट होता है वो होता है ह्यूमन, और दूसरा जो होस्ट होता है वो दो वर्टिब्रेट्स होते हैं। लाइक हम पिग की बात करें, जिसे सुअर कहते हैं पिग, और कैटल्स, जितने कैटल हैं उनकी बात करें, ठीक है, उनमें भी क्या होता है, ये अपनी लाइफ साइकिल को प्रोसेस प्रोसीड कर सकता है, राइट। तो पहला पॉइंट हमने क्या समझा यहाँ पर कि जो टैप वॉर्म है या जो taenia solium है ये डाइजेनेटिक एंडोपैरासाइट होता है, जिसका प्राइमरी होस्ट, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाले हैं, जिसका प्राइमरी होस्ट प्राथमिक पोषद इसको हिंदी में कहते हैं, प्राइमरी होस्ट ह्यूमन यानी हम लोग होंगे, ठीक है, ह्यूमंस में पाया जाता है ये स्पेशली, जिसका प्राइमरी होस्ट ह्यूमन तथा सेकेंडरी होस्ट तथा secondary host pig, secondary host pig comma goat, बकरी भी होती है, पिग, गॉट, कॉमा हॉर्स, घोड़ा, घोड़ा भी हो सकता है, हाँ, जितने भी हर्बीवोर्स हैं और वर्टिब्रेट हैं तो डेफिनेटली ये अपनी लाइफ साइकिल को उनके अंदर परफॉर्म कर सकता है, ठीक है, हॉर्स, कैटल, ठीक है, आदि ईटीसी आदि हो सकते हैं। जिसका प्राइमरी होस्ट ह्यूमन, ह्यूमन के अलावा इसका प्राइमरी होस्ट कोई नहीं होगा। सेकेंडरी होस्ट में क्या क्या हो सकता है? सेकेंडरी होस्ट में पिग हो, होगा, गॉट होगा, हॉर्स होगा, कैटल होगा, और भी जो वर्टिब्रेट्स हैं जो हर्बीवोरस हैं वो भी क्या हो सकते हैं, इसका होस्ट हो सकते हैं, सेकेंडरी होस्ट हो सकते हैं, राइट। आगे लिखे नई लाइन से, taenia solium का, taenia solium का इंफेक्शन यानी संक्रमण वर्ल्ड के यानी विश्व के अधिकांश क्षेत्रों में पाया जाता है। taenia solium का इंफेक्शन वर्ल्ड के अधिकांश क्षेत्रों में पाया जाता है।
उन स्थानों पर जिन क्षेत्रों पर ये इंफेक्शन पाया जा रहा है उन स्थानों की बात कर रहे हैं, उन स्थानों पर, उन स्थानों पर इनका इंफेक्शन, उन स्थानों पर इनका इंफेक्शन अत्यधिक सामान्य होता है, नॉर्मल होता है। उन स्थानों पर इनका इंफेक्शन अत्यधिक सामान्य होता है। जिन स्थानों पर, आगे लिखें, जिन स्थानों पर फ्लैशी पिग मीट यानी कि कच्चा सुअर का मांस, हम ये कह सकते हैं, जिन स्थानों पर फ्लैशी पिग मीट अथवा हाफ कुक्ड यानी कि अधपका अथवा half cooked meat, pig meat हम ये कह सकते हैं, हाफ कुक्ड पिग मीट या कैटल मीट खाया जाता है, हाफ कुक्ड पिग मीट खाया जाता है, तो ऐसे क्षेत्रों में बहुतायत में आपको taenia solium देखने को मिलेगा जहां पर सुअर का मांस या हम कह सकते हैं कैटल, कैटल या पीआईजी साहब को अधिक से अधिक खाया जाता होगा। ठीक है, उन क्षेत्रों में जो प्राणी रहते हैं या हम कह सकते हैं ह्यूमन रहते हैं, उनके अंदर आपका प्राइमरी होस्ट के रूप में यानी taenia solium के लिए प्राइमरी होस्ट के रूप में काम करेगा, राइट। तो ये बात हो गई हमारे किसकी, हैबिट और हैबिटेट की। अब हेडिंग डाल दीजिए बच्चों एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी। तो हेडिंग डाल दीजिए एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, जिसे हिंदी में कहते हैं बाह्य आकार की, बाह्य आकार की। ठीक है, तो इसकी बाह्य आकार की क्या है, एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी क्या है, वो हम लोग देख लेते हैं फटाफट। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। ठीक है, तो लिखें इसमें taenia solium का शरीर या taenia solium की बॉडी, taenia solium की बॉडी 1.5 मीटर, ओहो 1.5 मीटर तक हो सकता है इतना, ये 1 मीटर ये होता है और आधा मीटर और कर लीजिए तो 1.5 मीटर तक ये क्या है पाई जाती है। 1.5 मीटर लॉन्ग मतलब लंबी, और ये कहां रहता है, 1.5 मीटर प्राइमरी होस्ट ह्यूमन, ह्यूमन की इंटेस्टाइन में रहता है, इस बात को याद रखियो। तो 1.5 metre long comma flat that means चपटा, फ्लैट कॉमा खंडयुक्त that means segmented, segmented means खंडयुक्त, और रिबन लाइक, और रिबन लाइक, रिबन लाइक बोले तो रबड़ की तरह, अगर आप इसको पकड़ के खींचेंगे, थोड़ा सा ज्यादा खींचेंगे तो बेकार हो जाता है, डैमेज हो जाता है, थोड़ा सा अगर खींचेंगे तो फिर ये अपने उसी स्टेट में आ जाता है, ठीक है। तो रिबन लाइक कौन, taenia solium, जिसे हिंदी में हम लोग पटेरी कहते हैं, उसको पढ़ रहे हैं। तो 1.5 metre long, comma flat, comma segmented and ribbon like होता है, रिबन लाइक होता है। इसके शरीर के ऊपरी तथा निचली सतह पर, इसके शरीर के ऊपरी तथा अपर एंड लोअर सरफेस पर, ऊपरी तथा निचली सतह पर, ऊपरी तथा निचली सतह पर स्पष्ट अंतर नहीं पाया जाता। इसके शरीर की ऊपरी तथा लोअर, ऊपरी तथा निचली सतह पर, सतह पर स्पष्ट अंतर नहीं पाया जाता है तथा, तथा बॉडी का अगला सिरा, यानी कि जो उसका बॉडी है उसका एंटीरियर एंड, बॉडी का अगला सिरा पतला, that means अगर हम इसके एंटीरियर एंड की बात करें बेटा, एंटीरियर एंड की बात करें तो काफी पतला है, हम ये कह सकते हैं नैरो है, ठीक है, पतला या सकरा हम बोल सकते हैं इसको। तथा पोस्टीरियर एंड, पोस्टीरियर एंड यानी पिछली सतह हम बोल सकते हैं, या पिछला भाग चौड़ा, ब्रॉड, ब्रॉड होता है, ब्रॉड होता है, ठीक है। अब इसके बॉडी में सबसे पहले हमको एक खास बात देखने वाली है, क्या कि इसका बॉडी के अंदर क्या पाया जा रहा है, सेगमेंट पाया जा रहा है। बॉडी के ऊपर या बॉडी की जो इसकी पूरी अगर बॉडी को आप देखें तो कैसी है, सेगमेंटेड है। लाइक अगर आप ध्यान से देखेंगे taenia solium को तो इसकी ये एकदम वाइट कलर का आपको मटमैला कलर का दिखाई देगा और इसकी बॉडी एकदम कैसी होती है, सेगमेंटेड होती है, लाइक दिस, इस तरीके से, ठीक है। छोटे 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 सेगमेंट्स पाए जाते हैं और सेगमेंट के रूप में पूरा का पूरा taenia solium आपस में जुड़ा रहता है, इसको याद रखिएगा। तो इसके बॉडी पर सेगमेंट्स पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम क्या डिस्कस करेंगे, इसके बॉडी के सेगमेंटेशन के बारे में, ठीक है। तो पहली हेडिंग यहां पर आप लोग डालिए सेगमेंटेशन, ठीक है। इसका किस प्रकार बॉडी का खंडन किया जा सकता है या किस प्रकार बॉडी में सेगमेंट्स पाए जाते हैं, राइट। तो हेडिंग डाल दीजिए सेगमेंटेशन, पहली हेडिंग पड़ेगी सेगमेंटेशन। इसमें लिखे हैं सेगमेंटेशन में S E G E sorry S E G M E N T A T I O N, segmentation लिखे इसमें बच्चों। बड़ा इंपॉर्टेंट है सेगमेंटेशन, और सेगमेंटेशन में मैं जो डाटा आपको बता रहा हूं इस डाटा को आप याद रखिएगा, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है डाटा इसका। तो लिखे हैं taenia solium की बॉडी, taenia solium की बॉडी सेगमेंटेड होती है, taenia solium की बॉडी सेगमेंटेड होती है, खंड युक्त होती है, हिंदी में लिख लें, जिसमें कितने सेगमेंट हो सकते हैं मिनिमम और मैक्सिमम। तो मिनिमम सेगमेंट जो आपको देखने को मिलेंगे वो 800 से लेकर मैक्सिमम 1000, एट 100 टू 1000, 800 से लेकर 1000 तक, जिसमें 800 से 1000 तक, 800 से 1000 तक सेगमेंट्स पाए जाते हैं, खंड पाए जाते हैं, सेगमेंट पाए जाते हैं, ठीक है। जिन्हें ये जो सेगमेंट है इनको सेगमेंट के नाम से नहीं जानते, तो पूरी बॉडी में जो सेगमेंट पाए जाते हैं इन्हें एक नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोग्लॉटिड, जिन्हें proglottids, P R O G L O T I D S, जिन्हें प्रोग्लॉटिड्स कहते हैं, जिन्हें प्रोग्लॉटिड्स कहते हैं। तो पूरे बॉडी पर जो सेगमेंट पाए जा रहे हैं उन सभी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोग्लॉटिड कहते हैं, राइट। पहले से लिख लें, बॉडी के बॉडी के ऑल सेगमेंट्स, सारे के सारे सेगमेंट्स, बॉडी के ऑल सेगमेंट अपनी साइज, ऑल सेगमेंट्स अपनी साइज या अपने साइज व शेप, साइज एंड शेप यानी कि इनका क्या आकार है, ठीक है, इन अपनी साइज व शेप में विभाजित किए, अपनी साइज व शेप में विभाजित किए जा सकते हैं, विभाजित किए जा सकते हैं। तथा ऑल बॉडी यानी पूरी की पूरी जो बॉडी है इनकी, तथा ऑल बॉडी तीन पार्ट में, तथा ऑल बॉडी तीन पार्ट में, तीन भाग में, तथा ऑल बॉडी तीन भाग में, तीन पार्ट में विभाजित की जा सकती है। तीन भाग में विभाजित की या तीन पार्ट में डिवाइड की जा सकती है, जिसे या जिन्हें स्कोलेक्स, याद रखना scolex, S C O L E X, जिन्हें स्कोलेक्स कॉमा नेक, ग्रीवा वाला रीजन यहां पर नेक पाई गई, ठीक है, तथा स्ट्रोबिला, स्ट्रोबिला, स्कोलेक, स्कोलेक्स, नेक, स्ट्रोबिला, जिन्हें क्या कहते हैं बेटा, स्कोलेक्स कहते हैं, नेक कहते हैं, स्ट्रोबिला कहते हैं। तो स्कोलेक्स वाला रीजन क्या होगा, डेफिनेटली ये वाला जो पार्ट होगा, इस पार्ट में एक प्रोग्लोटिड पाया जाएगा। ये प्रोग्लोटिड क्या करेगा, बॉडी अपनी, इसकी जो बॉडी है इसको प्राइमरी होस्ट जो ह्यूमन है उसकी इंटेस्टाइन से जुड़ने में सहायता करता है। इंटेस्टाइन में अटैच होने के लिए स्कोलेक्स पाया जाता है और उसमें शक्कर पाए जाते हैं स्पेशली, राइट। दूसरा है नेक। नेक वाले रीजन में क्या है, छोटे छोटे प्रोग्लोटिड्स बहुत आपस में मिलते हैं और नेक वाला रीजन बना देते हैं। और स्ट्रोबिला नेक के बाद जितना भी अब आपके यहाँ पर प्रोग्लोटिड पाए जाएंगे, जितने भी प्रोग्लोटिड्स होंगे वो सारे के सारे क्या कहलाते हैं बेटा, स्ट्रोबिला कहलाते हैं, ठीक है। तो इस बात को याद रखना। तो इसकी बॉडी को, इसकी ऑल बॉडी को कितने पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, तीन पार्ट में। पहला स्कोलेक्स, दूसरा नेक, तीसरा स्ट्रोबिला। अब बात आती है सर स्कोलेक्स की, तो डाल दो हेडिंग फटाफट स्कोलेक्स, काहे छोड़ेंगे इसको।
है ना भाई। इसके सेगमेंटेशन में जो पहला यहां पर आपका हेडिंग निकल के आया है वो स्कोलेक्स, तो एक छोटी सी हेडिंग डाल दीजिए, ए करके डाल दीजिएगा, ए हेडिंग डाल दीजिए, scolex, scolex, S C O L E X, scolex, right. तो हेडिंग क्या डाली, स्कोलेक्स। इसको हम लोग हेड भी कहते हैं, क्या, हेड, यानी कि इसका हेड वाला रीजन हो सकता है, ठीक है, सिर। लिखे स्कोलेक्स में फटाफट। taenia solium का एंटीरियर एंड यानी कि अग्र सिरा, taenia solium का एंटीरियर एंड अग्र सिरा स्कोलेक्स या हेड कहलाता है, स्कोलेक्स या हेड कहलाता है, जो कि वन एम एम, एक millimetre diameter, one M M diameter वाला होता है, जो कि वन एम एम डायामीटर वाला होता है, जिसका अपर एंड यानी कि जो ऊपरी भाग है, जिसका अपर एंड फ्लैट होता है, चपटा होता है, जिसका upper end flat that means चपटा होता है, तथा इसकी सरफेस पर यानी कि जो इसका सरफेस है अपर एंड का, तथा इसकी सरफेस पर एक, इसकी सरफेस पर एक स्पेशल स्ट्रक्चर, एक स्पेशल स्ट्रक्चर that means एक विशेष प्रकार की संरचना, एक स्पेशल स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे रोस्ट्रम कहते हैं, जिसे रोस्टेलम कहते हैं, सॉरी जिसे क्या बोलते हैं, रोस्टेलम कहते हैं, जिसे रोस्टेलम कहते हैं। ये एक स्पेशल टाइप का स्ट्रक्चर है। इस स्ट्रक्चर में, किसमें, रोस्टेलम में, इस स्ट्रक्चर में काइटिन के द्वारा प्रोड्यूस, इस स्ट्रक्चर में काइटिन के द्वारा प्रोड्यूस यानी काइटिन के द्वारा निर्मित, काइटिन के द्वारा प्रोड्यूस बाईस से बत्तीस काइटिन के द्वारा प्रोड्यूस बाईस से बत्तीस पॉइंटेड नुकीले, बाईस से बत्तीस पॉइंटेड हुक्स, बाईस से बत्तीस pointed hook, twenty two to thirty two pointed hooks दो पंक्तियों में या टू रोज में, टू रोज दो पंक्तियों में स्थित रहते हैं। ठीक है, दो पंक्तियों में क्या रहते हैं बेटा, स्थित रहते हैं, जिसमें, जिसमें एक्सटर्नल होर्ल में, यानी कि जो इसका बाहरी चक्र है, जिसमें एक्सटर्नल होर्ल में, एक्सटर्नल होर्ल में बाहरी चक्र में, एक्सटर्नल होर्ल में बाहरी चक्र में स्मॉल साइज यानी छोटे आकार के, ठीक है, स्मॉल साइज यानी छोटे आकार के, व इंटरनल होर्ल में, याद रखिएगा इसको, व इंटरनल होर्ल में लार्ज साइज बड़े आकार के, इंटरनल होर्ल में लार्ज साइज बड़े आकार के हुक्स पाए जाते हैं। लार्ज साइज के क्या पाए जाते हैं बेटा, हुक्स पाए जाते हैं। इस बात को याद रखिएगा। नए लाइन से लिखे हैं, नए लाइन से लिखे हैं, स्कोलेक्स का, स्कोलेक्स का मिडिल पार्ट यानी कि इसका जो बीच वाला भाग है, स्कोलेक्स का मिडिल पार्ट बीच वाला भाग अत्यधिक चौड़ा होता है, हाईली ब्रॉड होता है, हाईली ब्रॉड होता है, जिसके साथ, जिसके साथ फोर हेमिस्फेरिकल, जिसके साथ फोर हेमीस्फेरिकल, अर्ध गोलाकार, हेमीस्फेरिकल, जिसके साथ फोर हेमीस्फेरिकल सकर्स स्थित रहते हैं, फोर हेमीस्फेरिकल सकर्स अरेंज रहते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया बच्चों? इसके आगे नई लाइन से लिख लीजिए, सकर्स अपनी, या सॉरी ये लिखें, स्कोलेक्स अपनी, स्कोलेक्स अपनी सकर्स की सहायता से, स्कोलेक्स अपनी सकर्स की सहायता से, इसको हम लोग चूसक बोलते हैं हिंदी में, सकर्स की सहायता से होस्ट की एलिमेंट्री कैनाल, सकर्स की सहायता से होस्ट की एलिमेंट्री कैनाल बोले तो आहार नाल, है ना, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, आहार नाल। होस्ट की एलिमेंट्री कैनाल, आहार नाल, ब्रैकेट में लिख दीजिएगा इंटेस्टाइन, ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, इंटेस्टाइन। कौन सी वाली? अरे सर स्मॉल वाली, हाँ यार वहीं पे तो रहता है, ब्रैकेट में लिख दीजिएगा स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन की भित्ति के साथ, यानी वॉल, जो उसकी आंतरिक वॉल है, बाहरी नहीं अंदर वाली, स्मॉल इंटेस्टाइन तो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है ना, तो मान लो ये इंटेस्टाइन है, इसके अंदर वाली वॉल में क्या रहता है, ये अटैच रहता है, किसकी सहायता से, सकर्स की सहायता से। तो वही मैंने बताया, स्कोलेक्स अपनी सकर की सहायता से होस्ट की, ठीक है, होस्ट की एलिमेंट्री कैनाल ब्रैकेट में स्मॉल इंटेस्टाइन की भित्ति के साथ अटैच रहता है, भित्ति के साथ अटैच्ड रहता है। ठीक है, अतः, अतः स्कोलेक्स, स्कोलेक्स taenia solium का, अतः स्कोलेक्स taenia solium का अटैचमेंट पार्ट होता है, यानी कि चिपकने वाला भाग होता है। अतः स्कोलेक्स taenia solium का, taenia solium का अटैचमेंट पार्ट होता है, राइट।
तो इसके स्कोलेक्स को हम लोग देख लेंगे, इसके थोड़ा सा डायग्राम बना करके देख लेते हैं, ठीक है, समझ लेते हैं उसको भी फटाफट। तो यहाँ पर मैंने डायग्राम ड्रॉ कर दिया है, ठीक है। एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी में हम लोग सकर्स देख रहे हैं और सकर्स में स्पेशली हम लोग यहाँ पर पहला जो इसका पार्ट है वो है स्कोलेक्स। तो स्कोलेक्स को समझना है स्पेशली, ये स्कोलेक्स यहाँ पर बना हुआ है, ये इसका स्कोलेक्स का स्ट्रक्चर बना हुआ है और यहाँ पर ये थ्री डी हम कह सकते हैं, इसको बाहर निकाल करके बना दिया गया है, खोल के बनाया गया है, हम ये कह सकते हैं, ठीक है। ये वाला रीजन, ये वाला रीजन इसको थोड़ा सा बड़ा करके बनाया गया है, राइट। तो यहाँ पर अगर आप जब देखेंगे इसका जो हेड जो है वो कुछ, ये पूरा हेड कहला रहा है, ये वाला रीजन क्या कहला रहा है, हेड, ठीक है। तो जो हेड है इस हेड में आपको सबसे ऊपर की ओर देखने को मिलेगा रॉस्टेलम, ठीक है, जिससे ये क्या करता है, शकिंग करता है, रॉस्टेलम मिलता है, अटैचमेंट करता है ये किसको, किससे, इंटेस्टाइन से। और क्योंकि रॉस्टेलम में क्या पाया जाता है, रॉस्टेलम में हुक पाए जाते हैं और ये हुक के थ्रू, ये हुक की सहायता से क्या करता है, जो ह्यूमन बॉडी के अंदर जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वहां पर ये इजीली तरीके से अटैच हो जाता है, चिपक जाता है, ठीक है, टेंटिकल्स के थ्रू या हम कह सकते हैं हुक के थ्रू। तो हुक जो है यहाँ पर दो टाइप के पाए जा रहे हैं, एक स्मॉल हुक है और एक लार्ज हुक है, ठीक है। तो रॉस्टेलम का मेन फंक्शन क्या हो गया, हमने समझ लिया। रॉस्टेलम जो होता है वो इंटेस्टाइन में इसको अटैचमेंट प्रोवाइड करता है और उसके साथ में जुड़ चिपकने में सहायता करता है। फिर यहाँ पर इसके चार सकर्स पाए जाते हैं, पूरे चारों तरफ आप देखेंगे इस तरीके से पूरा घुमा हुआ होगा, तीन इधर दिख रहे हैं, एक इसके जस्ट पीछे होगा, ठीक है। इनको हम लोग बोल रहे हैं तो टोटल कितने, फोर सकर्स यहाँ पर प्रेजेंट है जो कि चूसक का काम कर रहे हैं। That mean जो भी आप खाएंगे पिएंगे और स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट होकर के जो भी पहुंचेगा, ये भाई साहब वहां पर बैठे हुए हैं और ये क्या करते हैं, सब पी लेते हैं, यानी कि आपकी मेहनत का फल ये पी रहे हैं, समझ रहे हो। इसके ठीक नीचे क्या पाया जाता है, ये नेक वाला रीजन पाया जाता है। थोड़ा सा और डिटेल में देखें तो यहाँ पर ये चारों तरफ क्या मिल रहे हैं आपको, सकर्स मिल रहे हैं और सेंट्रल पार्ट में ये सामने की तरफ से बनाया गया, ठीक है। सेंट्रल पार्ट में आपको रॉस्टेलम दिख रहा है और इस रॉस्टेलम में बाहर की ओर आप देखेंगे तो स्मॉल हुक्स बाहर की ओर और लार्ज हुक्स अंदर की ओर दो पंक्तियों में पाए जाते हैं, टू रोज में पाए जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा ये हमारा क्या कंप्लीट होता है, हमारा कंप्लीट होता है स्कोलेक्स। इसके बाद में हेडिंग डाल दो नेक। तो सेकंड पॉइंट लिखिए नेक, सेकंड हेडिंग डाल दीजिए, मतलब सेकंड कहने का मतलब बी, बी हेडिंग पड़ेगी यहां पर, बी हेडिंग डाल दीजिए नेक। लिखो इसमें taenia solium के शरीर में यानी बॉडी में, taenia solium के बॉडी में स्कोलेक्स के पीछे, अभी डायग्राम देखा था, यहां पर स्कोलेक्स वाला रीजन था, उसके ठीक नीचे पीछे वाला रीजन, ठीक है, नेक कहलाता है। स्कोलेक्स के पीछे बॉडी का सबसे स्मॉल पार्ट, स्कोलेक्स के, स्कोलेक्स के पीछे बैक साइड में पीछे बॉडी का सबसे small part, small part arrange रहता है, यानी स्थित रहता है, ठीक है, स्थित रहता है, जिसे नेक कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं बेटा? नेक कहते हैं, राइट। यह पार्ट, यह पार्ट बडिंग कहलाता है, B U double D I N G. यह पार्ट बडिंग द्वारा, सॉरी कहलाता ना मत लिखिएगा, यह पार्ट बडिंग द्वारा नए सेगमेंट का, बडिंग द्वारा न्यू सेगमेंट्स का, न्यू सेगमेंट्स का फॉर्मेशन करता है, न्यू सेगमेंट्स का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। अतः, अतः यह taenia solium के, अतः यह taenia solium के, अतः यह taenia solium के बॉडी का, समझिए इस बात को, अतः यह taenia solium के बॉडी का ग्रोइंग रीजन होता है, G R O W I N G, growing region. Growing region कहने का अर्थ होता है यह ऐसा पार्ट है जो बॉडी के जो प्रोग्लॉटिड हैं, बैक साइड के जो प्रोग्लॉटिड बन रहे हैं, वो इसी नेक रीजन से बनेंगे। समझ में आ रहा है? तो नेक रीजन में जो यहां पर हम ये कह सकते हैं taenia solium के सेगमेंट्स पाए जा रहे हैं, ये बडिंग द्वारा नए सेगमेंट्स का फॉर्मेशन करते रहते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए taenia solium के बॉडी से प्रोग्लॉटिड जो है वो थोड़े से डिस्ट्रॉय होकर के हट गए, निकल गए बॉडी के बाहर, तो क्या होगा कि जो नेक रीजन में जो सेगमेंट्स हैं, नेक रीजन में जो सेगमेंट्स पाए जा रहे हैं वो डे टू डे क्या कर रहे हैं, न्यू सेगमेंट्स का फॉर्मेशन करा रहे हैं, ठीक है। तो नेक रीजन का ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, राइट। चलो इसके बाद में नेक्स्ट हेडिंग हमारी पड़ेगी बी हेडिंग, सी हेडिंग डाल दीजिए, स्ट्रोबिला। सी हेडिंग हमारी पड़ेगी कौन सी? स्ट्रोबिला, स्ट्रोबिला। तो इसमें लिखें सभी लोग, तो नेक्स्ट हेडिंग हमारी कौन सी पड़ेगी? स्ट्रोबिला। इस स्ट्रोबिला के अंतर्गत लिखें, यह taenia solium के, यह taenia solium के बॉडी का, यह taenia solium के बॉडी का मेन पार्ट होता है, मुख्य भाग होता है, जिसमें, जिसमें मोर देन 800, 800 से अधिक, जिसमें 800 से अधिक सेगमेंट, 800 से अधिक सेगमेंट्स स्थित रहते हैं, 800 से अधिक सेगमेंट स्थित रहते हैं, जिन्हें, जिन्हें प्रोग्लॉटिड्स कहते हैं, जिन्हें प्रोग्लॉटिड्स कहते हैं। यह प्रोग्लॉटिड बॉडी के, किसके बॉडी के? taenia solium की बॉडी के ना, taenia solium पढ़ रहे हैं तो उसकी बॉडी के। यह प्रोग्लॉटिड बॉडी के यूनिट के फॉर्म में कार्य करते हैं। यह प्रोग्लॉटिड बॉडी के यूनिट के फॉर्म में, बॉडी के यूनिट, यूनिट मतलब इकाई, इकाई के रूप में, बॉडी के यूनिट के फॉर्म में कार्य करते हैं। <clears throat> ठीक है, नई लाइन से लिखिए, स्ट्रोबिला में, स्ट्रोबिला में पाए जाने वाले, स्ट्रोबिला में पाए जाने वाले प्रोग्लॉटिड्स, स्ट्रोबिला में पाए जाने वाले प्रोग्लॉटिड्स अपने डेवलपमेंट के आधार पर, अपने डेवलपमेंट के आधार पर, बेस पर डिवाइड किए जाते हैं। यानी कि इनका किस तरीके से डेवलपमेंट हो रहा है, किस तरीके से इनका विकास हो रहा है, उसके बेस पर आप इनको डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो स्ट्रोबिला में पाए जाने वाले प्रोग्लॉटिड्स अपने डेवलपमेंट के आधार पर डिवाइड किए जाते हैं, जिसमें, जिसमें सामान्य रूप से, नॉर्मली सामान्य रूप से बॉडी के अगले भाग में स्थित, एंटीरियर रीजन में या एंटीरियर एंड पर स्थित 200, कितने 200 या ढाई, ढाई सौ कर दीजिए, 250, ढाई सौ या 200 सेगमेंट, 200 या 250 सेगमेंट्स, ये एक डाटा निकाला गया 250 सेगमेंट्स यंगेस्ट, यंगेस्ट मतलब सबसे तरुण, सबसे बेस्ट, सबसे अच्छे, कहने का अर्थ यहां पर आ रहा है, तो सबसे आगे की ओर यंगेस्ट या इमैच्योर, इमैच्योर अपरिपक्व, इमैच्योर अपरिपक्व प्रोग्लॉटिड्स, प्रोग्लॉटिड्स को हिंदी में कहते हैं बेटा देह खंड, वाओ, देह खंड इसको हिंदी में कहते हैं प्रोग्लॉटिड को। तो यंगेस्ट या इमैच्योर प्रोग्लॉटिड होते हैं, ठीक है, कॉमा बॉडी के मिडिल पार्ट में, यानी कि अगर हम लोग इसके बीच की बात, बात करें, बॉडी के मिडिल पार्ट में, मध्य भाग में, मिडिल पार्ट में, दैट मींस मध्य भाग में अरेंज यानी स्थित 450, साढ़े चार सौ सेगमेंट, 450 दैट मींस साढ़े चार सौ सेगमेंट्स अत्यधिक डेवलप होते हैं, मोर डेवलप, ये लिखिएगा, अत्यधिक डेवलप होते हैं, मोर डेवलप्ड होते हैं, जिन्हें, जिन्हें मैच्योर प्रोग्लॉटिड, जिन्हें मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स कहते हैं, जिन्हें मैच्योर प्रोग्लॉटिड कहते हैं, ठीक है। इन्हें हम लोग क्या बोल रहे हैं, मैच्योर प्रोग्लॉटिड कह रहे हैं। किसे, जो बॉडी के मिडिल पार्ट में पाया जाता है taenia solium के, ठीक है। चलो, तथा आगे लिख लो, तथा बॉडी के पोस्टीरियर पार्ट में, बॉडी के पोस्टीरियर पार्ट में, पोस्टीरियर पार्ट में पाए जाने वाले 150 टू 300, 150 से लेकर के 300 तक, डाटा याद रखना, 150 टू 300 सेगमेंट ओल्डेस्ट, पुराने हो चुके हैं। समझ रहे हो कितना गजब की बात है। तीन तरीके की बॉडी का पार्ट है, यंगेस्ट, फिर यहां पर mature, that means immature, mature और ओल्डेस्ट, हम ये बोल सकते हैं। <clears throat> तो क्या लिखा, बॉडी के पोस्टीरियर पार्ट में अरेंज 150 टू 300 सेगमेंट ओल्डेस्ट होते हैं, पुराने होते हैं, जिन्हें, जिन्हें ripe, R I P E, ripe मतलब खत्म होने वाले हैं ये, ठीक है, जिन्हें राइप या gravid, G R A V I D, जिन्हें राइप या ग्रेवाइड प्रोग्लॉटिड कहते हैं, जिन्हें राइप या ग्रेवाइड प्रोग्लॉटिड कहते हैं, प्रोग्लॉटिड कहते हैं। इस प्रकार, इस प्रकार ओल्डेस्ट सेगमेंट या राइप सेगमेंट या ग्रेवाइड सेगमेंट, ठीक है ना, जो बॉडी के लास्ट पार्ट में होता है, इस प्रकार ओल्डेस्ट सेगमेंट बॉडी से लगातार टूटकर, बॉडी से लगातार टूटकर अलग होते रहते हैं, बॉडी से लगातार टूटकर अलग होते रहते हैं, जिस क्रिया को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आ भी जाती है एक नंबर में पूछने के लिए, तो आप सीधे लिख दो, क्या लिखना है इस क्रिया को, देखो जिस क्रिया को एपोलिसिस कहते हैं, जिस क्रिया को एपोलिसिस, और हिंदी में इसको हम लोग बोलते हैं प्रमोचन, प्रमोचन। तो अगर आ जाए प्रमोचन क्या होता है एक नंबर में, इसी में पूछने का आ जाए तो आप लिख देंगे <coughs> सॉरी कि taenia solium का जो पोस्टीरियर भाग होता है प्रोग्लोटिड का, जिसे हम लोग ग्रेवाइड, जहां पर ग्रेवाइड या राइप या ओल्डेस्ट सेगमेंट्स ढाई सौ से सॉरी डेढ़ सौ से तीन सौ तक अरेंज रहते हैं, ठीक है। वो क्या करते रहते हैं, वो लगातार बॉडी से टूटते रहते हैं, अलग होते रहते हैं और बॉडी के होस्ट की बॉडी से बाहर निकलते रहते हैं। ये जो टूटना है, ये जो सेगमेंट्स यहां पर टूट रहे हैं, इन इस क्रिया को हम लोग बोलते हैं क्या, एपोलिसिस या प्रमोचन, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों ये हमारा होता है कंप्लीट एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी और taenia solium का एक लॉन्ग क्वेश्चन हमारा यहां पर फिनिश होता है। देन इसके बाद में आपको taenia solium का पढ़ना है रिप्रोडक्शन, और उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कल। और इसका स्ट्रक्चर जो है वो आप लोग बना लीजिएगा, ठीक है। आपके पास बुक होगी या कोई मॉडल पेपर है तो उसमें taenia solium का स्ट्रक्चर बना होगा, वही बना लो, सिंपल है, ठीक है। अब मिलते हैं बच्चों हम लोग अगले लेक्चर में।